आचरण ही मनुष्य मात्र के लिए संदेश है। महात्मा गांधी मानव सभ्यता की नैतिक ध्वनि और आत्मबल के संकेतक हैं। केवल भारतीय संदर्भ में नहीं, वैश्विक संदर्भ में महात्मा गांधी का जीवन चरित्र व आत्मबोध प्रकाशित है, जिसके बल पर सभ्यता व चकाचौंध के जादुई मायाजाल में फंसी आबादी को बचाने के लिए यदि कोई ध्वनि सभ्यताओं के विमर्श से उठती है तो वह महात्मा गांधी की वह नैतिक दृष्टि है जो उन्होंने भारतीयता के सहज बोध से नीति व आध्यात्म पर चलते हुए आत्मा की आवाज़ को सुनने के क्रम में प्राप्त की थी। इस आवाज़ को वे अहिंसा और सत्य के बल पर इस तरह आत्मसात करते हैं कि उनकी आवाज़ अकेले की आवाज़ न होकर सामूहिक मन की आवाज़ बनकर मानवीय धर्म की, आचरण की, सभ्यता की प्रतिष्ठा करती है। महात्मा गांधी का जीवन दर्शन, विचार सरणी और भारतीय जीवन पद्धति के साथ जीवन प्रक्रिया को समझने वाले दार्शनिक, महामानव और उस रूप में अपनी पहचान स्थापित करते हैं कि हमें कहना नहीं है, संदेश नहीं देना है, दूसरों को उपदेश नहीं सुनाना है, बल्कि हमारा आचरण, हमारा जीवन ही दूसरों को स्वीकारने का आधार और संदेश बन जाता है। जब जीवन आचरण में ढल जाता है तो वह आप से आप संदेश बन जाता है। महात्मा का जीवन संदेश है। महात्मा गांधी जीवन जीने की दृष्टि है। उनके यहाँ मशीन बल, पशु बल और यांत्रिकता का निषेध करते हुए आत्मबल की प्रतिष्ठा की गई है। पश्चिमी सभ्यता के विरुद्ध महात्मा गांधी दुनिया को भारतीय सभ्यता, संस्कृति की नैतिक और धर्म दृष्टि के साथ जीवन को संस्कृति के बल पर, आत्मबोध के बल पर जीने का वह रास्ता देते हैं जिसमें सबको स्वीकार किया गया है। उनकी जीवन दृष्टि को समझने के लिए 1909 में प्रकाशित हिंद स्वराज को देखा जाना चाहिए, जहाँ से सभ्यताओं की टकराहट में मनुष्य के उस मन को पढ़ा और समझा गया है जो नैतिक है, आत्मबल से भरपूर है और हर तरह के पार्श्विक बल के खिलाफ है। वहीं गांधी महात्मा है। यह मनुष्य की सामूहिक शक्ति का बोध है।
वे जो लिखते हैं, उसे खुद सच मानते हैं। नींद में आदमी जो सपना देखता है, उसे वह सही मानता है। ऐसी ही दशा सभ्यता के मोह में फंसे आदमी की होती है। हम जो बातें पढ़ते हैं, वे सभ्यता की हिमायत करने वालों की लिखी बातें होती हैं। उसमें बहुत होशियार हैं और भले आदमी हैं। उनके लेखों से हम चौधिया जाते हैं, जो एक के एक बाद दूसरा आदमी उसमें फंसता जाता है। हिंद स्वराज, पृष्ठ सत्रह। हमें सभ्यता के मोह में फंसना नहीं है। इससे जितना जल्दी हो सके निकलना है, तभी हम मानव सभ्यता का भला कर पाएँगे। यह खरीद परोक्त की, व्यापार की सभ्यता मानव के नैतिक विकास में बाधक है। मनुष्य प्रेम व नैतिक बल से ही संसार पर राज कर सकता है। हमें किसी और पर नहीं, अपने मन पर राज करना है। अपनी आत्मा को गुलाम बनाना सबसे बड़ा अपराध है। आत्मा की मुक्ति अपने स्वराज में आने से ही संभव होती है। यह तभी संभव है जब हम सब अपनी सत्ता के साथ साथ अन्य कई सत्ता को स्वीकारें, जानें, तभी हम सही मायने में नैतिक मनुष्य हो पाते हैं। जिस बात को हम स्वयं नैतिक रूप में स्वीकारते हैं और दूसरों को भी स्वीकारने के लिए कह सकते हैं, उसका स्वरूप केवल नैतिक ही हो सकता है। यह पथ सहज, सरल व स्वयं की स्वीकृति से जन्मा है। इसमें किसी का निषेध या अस्वीकार नहीं है, बल्कि सभी को स्वीकार करते हुए चलने की प्रस्तावना रखी गई है। गांधी महात्मा के लिए भारतीय जीवन पद्धति, ग्राम स्वराज और श्रम की प्रतिष्ठा उनके जीवन कर्म, चिंतन और विचार के मूल में है। यहाँ विचार केवल अपनी अभिव्यक्ति के लिए नहीं है, ना ही यहाँ चिंतन के लिए विचार को केंद्र में रखा जाता है, बल्कि यहाँ विचार जीवन जीने और अपने आचरण में प्रयोग करने के लिए है। शरीर का सुख कैसे मिले, यही आज की सभ्यता ढूंढती है। यह सभ्यता दूसरों का नाश करने वाली है और खुद नाशवान है। हिंद स्वराज, पृष्ठ 19 20। इसे गांधी महात्मा दानवी सभ्यता के रूप में परिभाषित करते हैं। उनका बराबर इस बात पर ज़ोर रहा है कि पशु बल से हम जितना दूर रहते हैं, उतना ही संस्कृति की ओर कदम बढ़ाते हैं। अपने आत्मबल व मनुष्य की शक्तियों पर जितना भरोसा करना शुरू करते हैं, उतना ही हम अपने आत्मा के नजदीक, अपने स्वभाव के नजदीक और संस्कृति के नजदीक जाते हैं। आज जैसे जैसे हम मशीन या तकनीक के गुलाम बनते जा रहे हैं, वैसे वैसे एक सभ्य व सुसंस्कृत मानव होने के लिए हमें गांधी की सोच व जीवन दृष्टि के नज़दीक जाकर ही मुक्ति मिल सकती है। इस आधार पर न केवल हम मानव सभ्यता व संस्कृति का विस्तार करेंगे, बल्कि भारत की संस्कृति को समझते हुए दूसरों को भी भारतीयता, नैतिक पद व संस्कृति के संदर्भ को समझाने में समर्थ होंगे। अंग्रेज़ अपने माल के लिए सारी दुनिया को बाज़ार बनाना चाहते हैं। हिंद स्वराज पृष्ठ तेईस। आज पूरा विश्व ही बाज़ार बनता जा रहा है, जो टकराहट और हिंसा के मूल में है। सभ्यताओं के संघर्ष में भारतीय जीवन दृष्टि, आध्यात्मिक नैतिक बल के लिए पूरी दुनिया के सामने गांधी जी की हिंद स्वराज पुस्तक पर दर्शक के रूप में है। हमें अपने पर राज करें, वही स्वराज है और वह हमारी हथेली में है। हिंद स्वराज पृष्ठ सैतालीस। यह हमारे ऊपर है कि हम कितना नैतिक रूप से मज़बूत हो सकते हैं और कितनी अपनी आत्मा को सुनते हैं, तभी हम हिंद स्वराज को भी सुनेंगे और समझेंगे। 115 वर्ष पहले प्रकाशित यह पुस्तक सभ्यताओं के विमर्श में भारतीयता, नैतिक सत्ता और नीति पर आधारित समाज के लिए एक आत्मशक्ति के रूप में प्रकाश देने वाली किताब है। हिंद स्वराज महात्मा गांधी के विचारों से उनके जीवन दर्शन व आत्मसंसार का वह निचोड़ है जिसमें मनुष्य मात्र की आत्मसुचिता की प्रस्तावना रखी गई है। हिंद स्वराज का दर्शन मूलतः मानव मात्र की आत्मा का महत्तम समापवर्त है, जिसमें सबकी सुचिता, नैतिक और भारतीय आध्यात्मिकता सूत्र रूप में समाहित है। यह हर समय, हर युग में प्रासंगिक किताब है, जिसके सहारे हम सब अपना नैतिक विकास कर सकते हैं। महात्मा गांधी अपनी जीवन दृष्टि, अपना नैतिक बोध और अपने समाज का सामूहिक नैतिक बोध बनाते हुए हम सब मानवीय सभ्यता को, मानवीय संस्कृति को युगों युगों तक चलायमान बनाए रखने के लिए, सभ्यता और संस्कृति के सतत विकास के लिए दुनिया में यदि कोई एक दृष्टि है जिसके बल पर मनुष्य नैतिक प्रगति कर सकता है तो वह गांधीयन विचार श्रृंखला है। गांधी जी को पढ़ते हुए, गांधी जी को समझते हुए, गांधी जी पर विचार करते हुए आप मनुष्य की नैतिक आत्मसत्ता का विकास करते हैं। यह हर तरह के पार्श्विक बल के खिलाफ, मशीन के बल के खिलाफ आत्मबल और आत्मसंयम की शक्ति का एक ऐसा सामूहिक बोध है जो गांधी महात्मा ने अपने साथ शुरू किया था। व्यक्तिगत रूप से, निजी रूप से हम किसी भी तरह की उन्नत, किसी भी तरह की विकास यात्रा को कर सकते हैं, पर कोई भी विकास यात्रा तब फलित होती है जब हम एक साथ सामाजिक रूप से, सामूहिक रूप से सबकी विकास यात्रा और सबके मन के नैतिक विकास की बात करते हैं। और यह बात तभी संभव होती है जब हम गांधी विचार दृष्टि से नैतिक आत्मशुद्धि, संयम और आत्मसंग्रह और आत्मसंयम की बात करते हैं। गांधी जी का हिंद स्वराज मशीनी सभ्यता, पार्श्विक और यांत्रिक होती दुनिया के खिलाफ मनुष्य के नैतिक आत्मसंयम और नैतिक विकास की सभ्यता और संस्कृति को प्रकाशित करने का एक महाग्रंथ है। हिंद स्वराज को पढ़ते हुए हम अपनी दुनिया को ज़्यादा बेहतर तरीके से समझ पाने में समर्थ होते हैं। जय हिंद।